आज फिर मैं आपसे जो है एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने आया हूँ, bank rate. जैसे मैंने आपको पिछले जस्ट लेक्चर में इकोनॉमिक्स में monetary policy पढ़ाया था, monetary policy मौद्रिक नीति के बारे में बताया था और मैंने बताया था कि मौद्रिक नीति के कुछ तरीके हैं, उन तरीकों के हिसाब से वो लागू की जाती है। पिछले लेक्चर में मैंने डिस्कस किया था और मैंने कहा था वो तरीकों के साथ कुछ टूल्स का प्रयोग करते हैं, monetary policy लागू करने में कुछ टूल्स का प्रयोग करते हैं। वो टूल्स कुछ इस तरीके से हैं, वो मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। <clears throat> अब जो है हम सीधा मुद्दे पर आते हैं। वो टूल्स क्या क्या हैं, जैसे bank rate, C R R, S L R, repo rate, reverse repo rate, ये सब क्या है, एक टूल्स हैं। अभी आपको I hope ये जो मैंने अभी तीस सेकंड में जो डिस्कशन किया होगा वो अभी नहीं समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो चीज़ समझने वाली है वो आपको समझ में आनी चाहिए, मेन चीज़ यही है। वो पिछले से जुड़ी हुई थी, जो नए इससे जुड़े हैं तो वो आपको नहीं समझ में आएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अभी अब हमारे साथ जुड़े हैं तो channel को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ये समझते हैं bank rate होता क्या है। आप लोगों ने बहुत भली बात ही सुना होगा आरबीआई के बारे में और इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, ये क्या काम करता है, अपने ग्राहकों को, अपने ग्राहकों को लोन देने का काम करता है। कौन? आरबीआई। तो इसके ग्राहक, आप ये मत समझ लेना कि हम तुम होंगे, नहीं, इसके ग्राहक हम तुम नहीं है। इसके ग्राहक जो होते हैं वो होते हैं सरकार, सरकारी कंपनियां, बैंक जो होते हैं, इसी के साथ आपका वित्तीय संस्थाएं, वित्तीय संस्थाएं और आपका इसी के साथ NBFC, non banking financial company, ये इसके ग्राहक होते हैं। आरबीआई अपने ग्राहकों को लोन देती है, तो ग्राहक कौन है? ये उसके ग्राहक हैं। समझ में आया आपको? इनमें आपको सरकार, सरकारी कंपनी और बैंकों को समझ में आ चुका होगा, लेकिन आपको वित्तीय संस्थाएं और एनबीएफसी समझ में नहीं आया होगा। तो वित्तीय संस्थाएं क्या है ये समझ लेते हैं। वित्तीय संस्थाएं वह संस्थाएं हैं जो वित्तीय सेवाएं देती है। वित्तीय सेवाएं का मतलब वही कार्य जो बैंक करती हैं वही ये काम करती है। वित्तीय संस्थाएं मतलब कि पैसों को जमा करना, फिर उस पर इंटरेस्ट देना और कहीं कंडीशन आए तो लोन भी देना। तो वित्तीय संस्थाएं वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराती है, वही बैंक वाले काम। एनबीएफसी का भी वही काम है। एनबीएफसी जो है एक कंपनी है, non banking financial company. Bank जो होते हैं वो बैंक होते हैं, ये आपका नॉन बैंक है। हालांकि है सारे काम इसके बैंक वाले ही, सारे कार्य कौन से करता है? बैंक वाले, लेकिन ये बैंक ना होकर कंपनी होता है। तो ये जितनी भी संस्थाएं हैं, कंपनी है, बैंक है, ये सारे के सारे जो है आरबीआई के ग्राहक है जो आरबीआई से लोन लेते हैं। अब आरबीआई इनको लोन देता है डायरेक्ट, तो आरबीआई का एक कार्य होता है जो इसने लोन दिया है उस लोन पर ये कुछ इंटरेस्ट भी लेता है, इंटरेस्ट भी लेता है।
ठीक है, ब्याज, इंटरेस्ट भी लेता है ब्याज। और ये ध्यान रखना, आरबीआई जो अपने ग्राहकों को लोन देता है वो एक या दो दिन के लिए नहीं देता है bank rate के तहत, वो अलग इशू है। bank rate जब भी देगा या फिर आरबीआई जब भी लोन देगा तो वो लॉन्ग टर्म के लिए देता है। लॉन्ग टर्म bank rate की कंडीशन में लॉन्ग टर्म, लंबे समय के लिए क्या देता है, लोन देता है। फिर लोन जब देता है तो उसी पर जिसने लोन लिया उसको इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है, ब्याज चुकाना पड़ता है। तो जिस, जितना भी इंटरेस्ट होगा, चाहे वो एक परसेंट हो, चाहे वो दो परसेंट हो, चाहे वो तीन परसेंट हो, चाहे वो चार परसेंट हो, मतलब आरबीआई अगर अपना लोन दे रहा है किसी को तो वो अपने हिसाब से इंटरेस्ट उस पर लगा सकता है। तो जो भी है, अभी जो करंट में जो इंटरेस्ट चल रहा है, रेट, bank rate जो चल रहा है वो 5.40% है। क्या? Current bank rate, current bank rate, वर्तमान में जो bank rate चल रहा है तो वो क्या चल रहा है आपका 5.40%। मतलब कि आरबीआई ने इन संस्थाओं को जो लोन दे रखा है, इन पे जो वो इंटरेस्ट वसूलता है वो 5.40% है। ये आपको समझ में आया होगा आई होप। बस इतनी सी कहानी है bank rate, इसे ही bank rate बोलते हैं। अब ये कल के दिन को अगर 6% हो जाए तो bank rate कितना हो जाएगा, 6% हो जाएगा। कल के दिन को 7% हो जाए तो bank rate कितना हो जाएगा, 6%। कल के दिन को 4% हो जाए तो कल को 4% हो जाएगा। मतलब आरबीआई अपने लोन पर कितना इंटरेस्ट लगाती है वो आपका bank rate होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। bank rate इतना ही रखते हैं, ये एक टूल्स है monetary policy का। इसको अगर आप कैसे समझे, अगर <clears throat> आरबीआई को जो है ज़्यादा क्या करना है, आरबीआई को ज़्यादा मार्केट में पैसा पहुंचाना है, ठीक है, आरबीआई को बाजार में अर्थव्यवस्था में ज़्यादा पैसा पहुंचाना है तो वो क्या काम करेगा, सुन लीजिए। आरबीआई को ज़्यादा पैसा अर्थव्यवस्था में पहुंचाना है, बाजार में पहुंचाना है, तो वो क्या करेगा, अपने लोन का इंटरेस्ट कम कर देगा। जैसे फॉर एग्जांपल आरबीआई लोन दे रहा है और इंटरेस्ट कितना कर दिया, सिर्फ 1%। तो मुझे बताएं, ये सारी की सारी संस्थाएं, वित्तीय संस्थाएं, बैंक, एनबीएफसी, कंपनी वगैरह, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे या नहीं लेंगे? ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेने के बाद ये सारे के सारे आम आदमियों को, आम आदमियों को, साधारण आदमियों को या व्यक्तियों को जो देश में रहते हैं उनको 2% में देंगे। तो लोग फिर 2% में भी तो सस्ता हुआ ना, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसको क्या करेंगे, लोन को लेंगे। तो इस तरीके से सारा पैसा कहाँ पर जाएगा, सारा पैसा बाजार में जाएगा, अर्थव्यवस्था में जाएगा। लेकिन अगर आरबीआई इसका उल्टा करने लगे, उल्टा क्या करने लगे, उसको जो है पैसा क्या करना है, बाजार में नहीं भेजना, रोक देना है तो आरबीआई क्या कर देगा, अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा। कितना कर देगा, मैंने मान लिया फॉर एग्जांपल दस परसेंट। अब दस परसेंट इंटरेस्ट रेट, तो अब ये संस्थाएं जो हैं, ये जो ग्राहक है इसके, अब आरबीआई से लोन नहीं लेंगे। जब आरबीआई से लोन नहीं लेंगे तो बाहर भी नहीं देंगे, तो बाहर नहीं देंगे तो लोगों के पास लोन के रूप में पैसा नहीं जाएगा, तो पैसा नहीं जाएगा तो अर्थव्यवस्था में पैसा नहीं होगा। तो जब आरबीआई को लगता है ना कि पैसा जाना चाहिए, तो वो अपना आरबीआई जो है बैंक रेट कम कर देता है, और पैसा ज़्यादा पहुंचाना है तो बैंक रेट क्या कर देता है, कम कर दे, ज़्यादा कर देता है। अगर पैसा नहीं पहुंचाना है तो बैंक रेट बढ़ा देता है, और पैसा पहुंचाना है तो बैंक रेट कम कर देता है, क्योंकि ये उसके ग्राहक लेंगे और फिर ये लोगों को बांटेंगे। अगर कम होगा तो, अगर ज़्यादा होगा तो ये खुद ही नहीं लेंगे, और खुद नहीं लेंगे तो फिर आगे क्या देंगे। तो आई होप आपको समझ में आई होगी चीज़ें। तो ये आपका बैंक रेट, इसी को समझना जो अभी करंट में कितना है, five point four zero percent. ठीक है, थैंक यू सो मच.